हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बहुत ही सिंपल सी मिठाई की रेसिपी जो देखने में एकदम यूनिक है और खाने में बहुत ही टेस्टी और बड़े ही आसान तरीके से बनती है। तो चलिए देरी किस बात की, शुरू करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए हमने लिया है एक पैन और पैन में हम डालेंगे दो छोटी चम्मच शुद्ध देसी घी और घी जैसे ही मेल्ट हो जाएगा इसमें हम डालेंगे एक कप सूजी। अब हम सूजी को लो फ्लेम पर भूनेंगे। यहाँ पर ज़रूरी बात, आपको सूजी भूनते समय दो चम्मच घी ज़रूर डालना है, आपको इसको ड्राई रोस्ट नहीं करना है। इससे होगा ये, अगर आप ड्राई रोस्ट करते हैं तो सूजी का कलर चेंज हो जाता है और हमें इस मिठाई में सूजी का कलर चेंज नहीं करना है और सूजी को भूनना भी बहुत बढ़िया है, इसलिए यहाँ पर आप घी डाल करके इसको भूनिए तो सूजी का कलर चेंज नहीं होगा। तो मैंने सूजी को लगभग अभी तीन से चार मिनट तक भून लिया है और आप देख सकते हैं बिल्कुल भी कलर चेंज नहीं हुआ। अब हम क्या करेंगे, फिर से इसमें एक छोटी चम्मच घी डालेंगे और फिर से सूजी को लगभग दो मिनट तक भूनेंगे। तो इसी स्टेप को हमें कम से कम तीन से चार बार करना है। एक चम्मच घी डालना है, फिर सूजी को भूनना है, फिर घी डालना है, फिर सूजी को भूनना है। इससे हमारी सूजी का बिल्कुल भी कलर चेंज नहीं होगा और बहुत अच्छे से ये भून करके तैयार होगी। तो करीब इसको भूनने में 10 से 15 मिनट का समय लग जाएगा। सूजी कच्ची बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए। टाइमिंग आप देख लीजिएगा, कम से कम 10-15 मिनट तक लो फ्लेम पर इसको अच्छे से आप भूनिए। तो इसी स्टेप को बार-बार करते हुए मैंने करीब पाँच छोटी चम्मच घी ऐड कर लिया है और सूजी जो है बहुत अच्छे से भुन चुकी है और इसका कलर चेंज नहीं हुआ है। भुनने की क्या पहचान होती है, इससे बढ़िया खुशबू आने लगेगी और इसका कलर भी चेंज नहीं होगा। तो ये देखिए बहुत अच्छे से सूजी भुन चुकी है और जैसे ही आपको लगने लगे कि बिल्कुल सूजी भुन गई है, इससे खुशबू आने लगी है, तब हम इसमें डालेंगे आधा कप मिल्क पाउडर। इससे हमारी जो मिठाई है उसमें मावे वाला फ्लेवर आएगा। यहाँ पर मिल्क पाउडर डाल-, डालना बहुत ज़रूरी है, वरना आपका suji halwa बन जाएगा, मिठाई वाला टेस्ट नहीं आएगा। अगर मिल्क पाउडर नहीं है तो आप यहाँ पर कंडेंस मिल्क का यूज़ भी कर सकते हैं। एक कप कंडेंस मिल्क डाल दीजिएगा। और अब हम यहाँ पर डालेंगे आधा कप ही चीनी। अगर आप कंडेंस मिल्क का यूज़ कर रहे हैं तो चीनी आप तो थोड़ा कम डालनी होगी, या फिर आप नहीं भी डालें तब भी चलेगा, क्योंकि वो बहुत ही मीठा होता है। और आप सभी चीज़ों को हम फिर से मिक्स करते हुए लगभग एक मिनट तक और सूजी को भून लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे दूध। तो यहाँ पर हमें टोटल दो कप दूध लगेगा। जितनी सूजी ली है उसकी जस्ट डबल दूध लगेगा, लेकिन दूध को हमें तीन अलग-अलग हिस्सों में डालना है। पहले हम पूरा एक कप दूध डालेंगे ताकि जो सूजी है वो अच्छे से डो के फॉर्म में आ जाए। फिर बाद में हमें आधा आधा कप दूध डालते हुए इसको और पकाना है। तो हम थोड़ा थोड़ा सा दूध डालते जाएंगे और इसको मिक्स करते जाएंगे। आप टेंशन मत लीजिए, आप सोचेंगे कि ये तो suji halwa बना जा रहा है, बिल्कुल नहीं, इसका टेस्ट बिल्कुल चेंज रहेगा। आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। बस प्रोसीजर आपको यही रखना है। इस तरह से हलवे वाला टेस्ट नहीं आता है, बहुत ही बढ़िया मावे जैसा टेस्ट आता है और बहुत टेस्टी ये मिठाई लगती है। तो जैसे ही आपको लगने लगे कि एकदम ड्राई हो गया है दूध और ये एकदम पैन छोड़ना शुरू कर दिया है इसने, मिश्रण ने, तब आप इसमें आधा कप दूध और ऐड कर दीजिए। तो अभी हम आधा कप ही करेंगे, फिर से हमने आधा कप बचा लिया है और अब हम इसको फिर से सेम प्रोसीजर में अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर से बिल्कुल ड्राई होने तक पकाएंगे, जब तक कि जो मिश्रण है फिर से अच्छे से पैन छोड़ना शुरू नहीं कर देता। तो आप देख सकते हैं मिश्रण ने फिर से पैन छोड़ना शुरू कर दिया है और ये एकदम स्मूथ होता जा रहा है। और अब हम इसमें फिर से बचा हुआ आधा कप दूध डालेंगे और सेम प्रोसीजर में इसको फिर से दूध के साथ मिक्स करेंगे और अब ये हमारा फाइनल प्रोसीजर रहेगा। और जब तक हमें इसको फिर से पकाना है, जब तक ये बिल्कुल पैन छोड़ना शुरू नहीं कर देता। तो यहाँ पर आपको इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि दूध को आपको इकट्ठे बिल्कुल नहीं डालना है, पहले एक कप डालना है, फिर आधा आधा कप करके दो बार और डालना है। इससे जो हमारा मिश्रण है एकदम स्मूथ बनता है मिठाई के लिए और इसका जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया निखर करके आता है, बिल्कुल भी हलवे वाला टेस्ट नहीं आएगा। और आप देख सकते हैं इसका कलर एकदम वाइट है और ये बहुत अच्छे से भुन चुका है, बिल्कुल भी आपको कच्चापन महसूस नहीं होगा। तो लीजिए अब ये फाइनली बिल्कुल पैन छोड़ चुका है और बहुत अच्छे से पक करके तैयार हो गया है। अब हम गैस को कर देते हैं बंद और इस मिश्रण को हम ठंडा होने देते हैं। ये मिश्रण ठंडा हो चुका है तो इसको हम अलग एक किचन काउंटर पर या किसी भी सरफेस पर जहाँ पर आप यूज़ करते हो उसको आप निकाल लीजिए। और अब हम इसको मसलते हुए अच्छे से चिकना करेंगे। चिकना करने के बाद इसको हम दो बराबर हिस्सों में बांट लेंगे और एक हिस्से में मैं यहाँ पर मिला रही हूँ food colour. तो यहाँ पर मैं ग्रीन food colour ऐड कर रही हूँ, आप चाहे तो अपने मन मुताबिक food colour ऐड कर सकते हैं। आप चाहे तो food colour मत ऐड करिए, बट एक ही कलर की मिठाई बनेगी जो देखने में इतनी यूनिक नहीं लगेगी। तो यहाँ पर मैं food colour ऐड करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। तो लीजिए हमने food colour मिक्स कर लिया है और अब हम इस मिश्रण की छोटी छोटी सी लोई लेकर के इसकी गोल गोल बॉल्स बनाएंगे। तो इसकी बॉल्स जो है आपको काफ़ी छोटी छोटी सी बनानी है, ये आप देख सकते हैं, इसका साइज़ देख लीजिएगा। बिल्कुल इस तरह से आपको गोल गोल बॉल बना करके सभी मिश्रण की तैयार कर लेनी है, ग्रीन भी और वाइट भी। तो मैंने वाइट पोर्शन की बॉल्स बना करके तैयार कर ली है और सेम इसी तरह से हम ग्रीन पोर्शन की भी बॉल्स बना करके तैयार कर लेंगे। तो लीजिए हमने व्हाइट और ग्रीन दोनों तरह की बॉल्स बना करके तैयार कर ली हैं। चलिए अब बनाना सिखाते हैं आपको ये स्पेशल मिठाई। तो इसके लिए क्या करेंगे, एक हम ग्रीन बॉल लेंगे, एक वाइट लेंगे, फिर से ग्रीन लेंगे, फिर से वाइट लेंगे। टोटल हमें थ्री ग्रीन बॉल्स की और थ्री वाइट बॉल्स की ज़रूरत पड़ेगी और इसको हम अल्टरनेट इस तरह से लगा देंगे और एक सर्कल बना लेंगे। अब हम क्या करेंगे, फिंगर की मदद से इसको दबाते हुए अंदर की तरफ ले जाते हुए दोनों को ज्वाइंट कर देंगे। तो ये देखिए हमने दोनों कलर की गोलियों को ज्वाइंट कर दिया है कुछ इस तरह से। अब हम इसको हल्के हाथों से प्रेशर देते हुए आपस में ज्वाइंट कर देंगे इस तरह से और एक सा शेप दे देंगे। तो लीजिए मैंने इसको अच्छे से शेप दे दिया है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह का स्पैचुला लेंगे जो कि हम लोग पूड़ियाँ वगैरह तलने के लिए इस्तेमाल करते हैं और इसको हम सेंटर में रखेंगे और हल्का सा हम इसको प्रेस कर देंगे। प्रेस आपको तब तक करना है जब तक कि इसकी डिज़ाइन थोड़ा सा ऊपर नहीं आ जाती स्पैचुला के।
और ये लीजिए, हम इसको निकाल लेते हैं। वाह, आप देख सकते हैं कितनी सुंदर, कितनी यूनिक डिज़ाइन बन करके तैयार हुई है, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है। ये देखिए, एकदम नया लुक लग रहा है मिठाई का। जब आप इस तरह से मिठाई बनाएंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए इसी तरह से मैं आपको एक मिठाई और बना करके दिखा देती हूँ। तो सेम प्रोसीजर में हम सभी बॉल्स को आपस में मिला करके ज्वाइंट कर देंगे और इस शेप में लाएंगे। और हमने जो स्पैचुला लिया है, बस इसको सेंटर में रखेंगे और हल्का सा करेंगे प्रेस। तो ये लीजिए, हमारी डिज़ाइन बन करके हो गई है तैयार, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लग रही है। ये देखिए, आप चाहे तो इनकी पेटल्स को फिर से ज्वाइंट कर सकते हैं, थोड़ा सा वो अलग-अलग दिख रही हैं। तो इस तरह से हम सारी मिठाई बना करके तैयार कर लेंगे। तो लीजिए, तैयार है हमारी बहुत ही खूबसूरत सी मिठाई, जो देखने में बिल्कुल यूनिक है। आप जिसको भी सर्व करेंगे उसको बिलीव नहीं होगा कि ये आपने बनाई है। तो फ्रेंड्स, एक बार आप ये मिठाई ज़रूर बना करके देखिएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। और प्लीज़ ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा कि हलवे जैसा टेस्ट आएगा। मिल्क पाउडर की वजह से इसमें बहुत ही बढ़िया मावेदार टेस्ट आता है और जिस तरीके से हमने इसको बनाया है एकदम टेस्ट चेंज हो जाएगा और बहुत ही अच्छी लगेगी मिठाई। तो इस तरह से आप भी बहुत अच्छी सी सुंदर सी मिठाई बना करके तैयार कर सकते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, रक्षाबंधन पर एक स्पेशल मिठाई और बना लेते हैं, वो भी बिना गैस जलाए।
तो इस मिठाई को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कप मिल्क पाउडर। मैं आपको बता दूं कि मैं यहाँ पर बेबी मिल्क पाउडर ले रही हूँ, क्योंकि बहुत से लोगों की डिमांड आ रही थी कि मैम जो लैक्टोज़ वाला पाउडर है बच्चों को पिलाने वाला वो बचा है तो उसका यूज कैसे कर सकते हैं। तो मैं उसी से ये मिठाई बनाकर आपको दिखाने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने आधा कप लिया है नारियल का बुरादा, मार्केट वाला है, आप घर का भी यूज़ कर सकते हो। और एक चौथाई कप लिया है मैंने यहाँ पर पिसी हुई चीनी, तो क्योंकि मिल्क पाउडर पहले से ही थोड़ा मीठा होता है इसलिए कम ही चीनी यूज़ की है। और एक चौथाई चम्मच मैंने डाली यहाँ पर इलायची का पाउडर अच्छे फ्लेवर के लिए। अब हम इसमें डालेंगे दो चम्मच घी। मैं यहाँ पर एक बात बता दूँ, जो नॉर्मल मिल्क पाउडर होता है वो ज़्यादा चिपकता नहीं है और जो बेबी वाला होता है बच्चों को पिलाने वाला वो हल्का चिपकता है, इसलिए इसमें हम घी मिला रहे हैं। तो इसमें हमें थोड़ा थोड़ा घी मिलाना पड़ेगा और बाद में बनाते समय भी थोड़ा सा घी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके इसका एक डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पर याद रखने वाली बात कि इसमें जो दूध है बहुत ही कम मात्रा में लगता है, तो बिल्कुल थोड़ा सा ही डालें, एकदम से इकट्ठा ना डाल दें, नहीं तो ये गीला हो जाएगा। तो अभी आपको लग रहा होगा कि दूध थोड़ा ज़्यादा मात्रा में लगेगा, लेकिन जैसे जैसे आप इसको मिक्स करते जाएंगे तो आपको लगेगा कि दूध बहुत ही कम लगा है। तो ये देखिए मैंने इसका सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। तो हम हाथों में थोड़ा सा घी लेकर के इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये जो मिश्रण है ये चिपके ना और थोड़ा चिकना हो जाए। तो हमने इसको अच्छे से मसलते हुए चिकना कर लिया है। तो अब हम इसका एक छोटी सी लोई जैसी काट लेंगे, इसको अलग कर लेंगे, यानी कि तीन हिस्से होने के बाद एक हिस्सा ही हमको निकालना है। और अब इस एक हिस्से में हम मिलाएंगे थोड़ा सा food colour. तो यहाँ पर मैं पिंक वाला food colour मिला रही हूँ।
तो मैंने यहाँ पर पिंक कलर मिलाया है, आप कोई सा भी कलर मिला सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। तो इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो इसको हमने मिक्स कर लिया है, उसकी भी हमने पेड़ा जैसी एक लोई बना करके तैयार कर लिया। अभी हम फॉइल पेपर लेंगे और उसको हम बिछा देंगे। आप बटर पेपर ले सकते हैं या कोई जो पॉलीथिन आती है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम इस तरह से लोई रखेंगे और ऊपर से हम हल्का सा घी लगा देंगे ताकि ये चिपके ना, क्योंकि ये बेबी पाउडर है, मिल्क पाउडर, तो ये थोड़ा चिपकता है, इसलिए समय समय पर इसको घी लगाने की ज़रूरत है। तो हम बेलन की मदद से इसको अच्छे से चलाएंगे और इसको बेल लेंगे। ये देखिए, इस तरह से आपको बेल लेना है। तो आपको जैसे रोटी बेलते हैं ना, उसी इतना पतला इसको बेल लेना है। तो आप इसको घुमाते हुए चाहे जिस शेप में बने उस शेप में आप इसको बेल लीजिए। तो हमने इसको पतला सा बेल लिया है। अब हमने यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, काजू, पिस्ता। तो आप जो भी ड्राई फ्रूट्स पसंद करते हैं वो इसमें लगा सकते हैं। तो मैं ऊपर से थोड़े से ड्राई फ्रूट्स लगा देती हूँ। तो अगर आप नॉर्मल मिल्क पाउडर से बनाते हैं तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। अभी हल्का हल्का सा आप देख रहे होंगे फॉइल पेपर में लगा हुआ है, तो हल्का हल्का सा चिपक रहा है। अब आपको इसका रोल बनाना है, तो इस तरह से आपको इसको रोल बनाना है और फॉइल पेपर को निकाल लेना है। इस तरह से निकालते जाना है, इसका रोल तैयार करते जाना है। तो आप फॉइल पेपर की मदद से या डायरेक्टली हाथों की मदद से भी इस रोल को बना सकते हैं। तो इसी तरह से अब हम वाइट वाला पोर्शन लेंगे और इसको भी हम इस तरह से लोई बना करके फॉइल पेपर को हमने पलट लिया है और अब हम इसको भी बेल लेंगे। रोटी की तरह पतला ही बेलना है आपको। इसको भी आप अच्छे से बेल लीजिए, जितना आपने पिंक कलर वाला बेला था रोटी उसी तरह से आप इसको बेल लीजिए। तो ये देखिए मैंने इसको बेल लिया है और अब हमने जो रोल बना करके रखा हुआ था इसको हम इसके ऊपर रखेंगे और ये जो पार्ट है इसको मैं हाथों से ही आपको लेकर के दिखा रही हूँ। आप चाहे तो उसी तरह से फॉइल पेपर में लपेट कर भी इसको रोल कर सकते हैं। इसको किनारे पर हम दबाते हुए इसका रोल तैयार कर लेंगे और अब हम फॉइल पेपर में इसको लपेट देंगे अच्छे से। तो आप इसको खूब दबाते हुए लपेट दें ताकि इसका शेप बिल्कुल अच्छा रहे। और अब इसको आप किनारे पर थोड़ा सा दबा दें और इसको 15 से 20 मिनट के लिए आप इसको फ्रिज में रख दें सेट होने के लिए। तो फ्रेंड्स करीब मैंने 20 मिनट के लिए इसको रखा है, तो हम निकाल लेते हैं इसके फॉइल पेपर को। तो ये जो रोल है थोड़ा सख्त हो गया है। तो अब इसमें हम थोड़ा अच्छा लुक देने के लिए इसमें हम लगाएंगे चांदी की वर्क। तो अगर आप चाहें तो इसको ना भी लगाएं, इसी तरह से बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा अच्छा लुक लगने लगता है, देखने में सुंदर लगने लगती है। तो इस तरह से हम इसमें चांदी का वर्क लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने पूरे में चांदी की वर्क लगा ली है। तो अब इसकी हम जो किनारी है वो कट कर देते हैं दोनों तरफ की, ताकि इसके अच्छे शेप आ सकें। तो हमने इसको काट लिया है और अब हम इसके मिठाई के पीस कट करेंगे। तो आप अपने हिसाब से कितने आप पतले या कितने मोटे मिठाई के पीस काटना चाहते हैं उस हिसाब से आप कट कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा इसको चौड़ा रख रही हूँ। ये देखिए हमारी कितना सुंदर लुक आया है। आप इसको चाहे तो हाथों की मदद से गोल भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यही शेप रख रही हूँ। नीचे से हल्का सा चपटा और ऊपर से गोलाई में, ये देखिए। तो इस तरह से हम सारे पीस कट कर लेंगे।